हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। ट्राइडेंट में जिस अकॉर्डिंग गिरावट हो रही है तो लोगों को अब लग रहा है कि शेयर जो है वो 35 से 40 रुपए तक के लेवल दिखा सकता है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं जो एग्जैक्ट लेवल्स हैं जहां से एक ब्रेकआउट आ सकता है, जहां से शेयर जो है वो 70 रुपए तक के जो टारगेट है वो अचीव कर सकता है। और अभी आपको इस पर्टिकुलर सिनेरियोज में क्या करना चाहिए इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन करने वाले हैं। Q4 के बारे में बात करेंगे, ASM के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे दो स्टॉक जिनमें कॉर्पोरेट एक्शंस देखने को मिलने वाले हैं उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो वीडियो अगर आप पूरा देखोगे एक एक चीज़ की क्लैरिटी मिल जाएगी। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा सो that आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहे। और वीडियो अगर अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर दीजिएगा सो that यहाँ से मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जल्दी से मार्केट पर नज़र डाल लेते हैं। आज मार्केट की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब देखने को मिली है। यहाँ पे आपको करीबन 1300 पॉइंट से ज़्यादा की बड़ी गिरावट देखने को मिली सेंसेक्स में, करीबन 391 पॉइंट्स की गिरावट निफ्टी में। निफ्टी बैंक में तो आपको और ज़्यादा हालत ख़राब हुई, करीबन 900 पॉइंट की गिरावट और निफ्टी मिड कैप में 629, यानी कि निफ्टी बैंक में 2.5% की गिरावट और सेंसेक्स और निफ्टी में करीबन करीबन 2.29% की बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो आज का माहौल बहुत ही ज़्यादा खराब रहा है। बाकी अगर हम यहाँ पे कुछ देखें जो स्टॉक्स अच्छे मूवमेंट दिखाते हुए नजर आए, ONGC, Britannia, power grid corporation और NTPC, इनमें आपको 1% से लेकर 4% तक के मूवमेंट देखने को मिले। तो वहीं कुछ स्टॉक जिनमें मेजर गिरावट रही, Apollo hospital, Adani ports, Hindalco और बजाज फाइनेंस, जिनमें आपको 4.5% से 7% तक की मेजर गिरावट देखने को मिली है। तो ये तो बात रही ओवरऑल मार्केट के बारे में। मैं आपको लेकर चलता हूँ ट्राइडेंट के फ्रंट पेज पर। ट्राइडेंट में अगर आज आप देखोगे तो फिर से मेजर गिरावट हुई 3% की। आज के दिन शेयर 50 रुपए तक के लेवल पे आते हुए नजर आया है और यहाँ पे बहुत बड़ी गिरावट हुई है, करीबन यहाँ पे आपको 3% से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल गई है। पिछले एक महीने के बारे में बात करें तो 7% तक के नेगेटिव रिटर्न्स बना के दिए हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नज़र नहीं आते एक ऐसे स्टॉक के जो कि फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, बिजनेस वाइज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आता है। वहीं अगर हम पिछले 6 महीने के बारे में बात करें तो 26% तक के पॉजिटिव रिटर्न है, यानी कि पिछला 6 महीना तो इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए काफ़ी ज़्यादा सही रहा है, लेकिन जो पिछला एक महीना है वहाँ से जो सिनेरियो है वो थोड़ा सा ख़राब देखने को मिला है। और बाकी इसमें लोग इन्वेस्टमेंट क्यों करते हैं, ये हाईलाइटेड शेयर में से क्यों रहता है, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पिछले 5 साल के रिटर्न 477% से भी ज़्यादा नज़र आते हैं।
जो कि एक बहुत बड़े रिटर्न्स हैं। एक टाइप पे ये आपको पेनी स्टॉक नज़र आता था, यानी कि पाँच से छः रुपये के लेवल पे ट्रेड करते हुए नज़र आता था। अब ये आपको पचास रुपये के लेवल पे ट्रेड करते हुए नज़र आ रहा है, जबकि इसमें मेजर गिरावट हो गई है। अदरवाइज शेयर आपको सत्तर पचहत्तर तक के लेवल पे नज़र आते हुए आया भी है। मैं आपको इस पे एनएसई पर अगर मैं आपको लेके चलूँ तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे वॉल्यूम बहुत ज़्यादा नहीं आ पा रहा है, क्योंकि शेयर जो है एएसएम लिस्ट थ्री में है। जी हाँ, एएसएम लिस्ट फोर में पहले था, अब यहाँ पे अपग्रेड होके एएसएम थ्री में आ चुका है। तो कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ यहाँ पे आपको रेगुलेशंस देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से जो ट्राइडेंट है उसमें आपको वॉल्यूम देखने को नहीं मिल पा रहा है। और यहाँ पे अब इस पर्टिकुलर एएसएम थ्री से एएसएम टू या फिर एएसएम से बाहर कब आएगा, तो एट्थ मई एक ऐसी डेट है जिसमें आपको चीज़ें बदलती हुई नज़र आ सकती हैं। और यहाँ तक एट्थ मई तक अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली चांसेस हैं कि आपको एएसएम थ्री से एटलीस्ट एएसएम टू में तो आते हुए नज़र आ जाएगा। वैसे चांसेस है बाहर आने के, क्योंकि कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, तो डेफिनेटली चांसेस नज़र आते हैं। बाकी आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि अभी भी बाइंग साइड पे थोड़े बहुत ऑर्डर्स हैं, जो कि इतने ज़्यादा नहीं है कि बहुत कोई मेजर इंपैक्ट क्रिएट करें, लेकिन सबसे अच्छी बात निकल के आती है कि यहाँ पे आपको 71% तक की डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिली है, यानी कि इसमें जो भी ट्रेडिंग हो रही है वो अच्छी इन्वेस्टिंग पर्पज से की जा रही है, माल उठाया जा रहा है। सत्तर परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरी परसेंटेज बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो ये बात होगी ओवरऑल सिनेरियो के बारे में। अब मैं आपको Q4 के बारे में बताऊं तो आपको जो सेकंड वीक है उसमें यानी कि 8 से 13 मई के बीच में आपको Q4 देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑफिशियली अभी कोई यहाँ पे रिजल्ट की डेट नहीं आई है। इनकी साइट पे भी अगर आप जाके देखोगे कोई भी ऑफिशियल डेट नहीं आई है, लेकिन यहाँ से एक्सपेक्टेशंस हैं कि आपको इस पर्टिकुलर डेट के बीच में जो Q4 है वो देखने को मिल जाए और यहाँ से शेयर में एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आ सके। तो वो कौन-कौन से लेवल हैं जहां पे इस शेयर को पहुंचना पड़ेगा तभी जो अपग्रेडेड टारगेट है वो अचीव हो पाएंगे। तो 57 रुपी का जो लेवल है वो एक ऐसा लेवल है कि जो यहाँ पे इसको क्रैक करना पड़ेगा, यानी कि उसको अपग्रेड करना पड़ेगा, तभी आपको सत्तर रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो अभी आपको इसमें क्या करना चाहिए, मेरे अकॉर्डिंग जिन भी लोगों ने कम प्राइस पे यहाँ पे जो पोजीशन बनाई हुई है और जिनका विज़न बहुत ही कम टाइम का है वो प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। और यहाँ पे जिन भी लोगों का लॉन्ग टर्म का विज़न है वो डेफिनेटली थोड़ा सा और ज़्यादा यहाँ पे एक्यूमुलेशन कर सकते हैं, और लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ोगे तो डेफिनेटली शेयर आपको बहुत अच्छे टारगेट दिखाते हुए नजर आएगा। तो ये तो बात होगी ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ कुछ स्टॉक्स के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का नाम निकल के आता है ब्लैक बॉक्स लिमिटेड। सबसे पहली बात कि ये है, मैं आपको जस्ट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बोनस और डिविडेंड के लिए इसमें बाय कर लेना है। आप अपनी रिसर्च करिए, मैं यहाँ पे आपको बस इन्फॉर्मेशन देते हुए नजर आ रहा हूँ।
तो पिछले एक साल के रिटर्न बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, करीबन इक्यावन परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी अगर आप देखोगे तो प्लेज्ड शेयर भी देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पे अगर आप देखो तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में केवल एफ I Is नज़र आते हैं, म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग बहुत कम नज़र आती है। और यहाँ पे फाइनेंशियल्स अगर आप देखोगे, इवन दो जो रेवेन्यू है वो बहुत ड्रास्टिकली इंक्रीज हुआ है, लेकिन फिर भी आपको जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी है वो उतनी ज़्यादा नहीं है। तो कॉर्पोरेट एक्शन क्या दिखाते हुए नजर आया है, शेयर में आपको स्प्लिट देखने को मिलने वाला है वन रेशियो फाइव का। एग्जीक्यूशन डेट निकल के आती है थर्टीन्थ ऑफ मई 2022, यानी कि अभी आपके पास थोड़ा सा टाइम है इसमें पोजीशन बनाने के लिए। अब मैं आपको लेके चलता हूं दूसरे स्टॉक पर जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आ रहा है। Bajaj holdings and investment limited company का नाम है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे इसमें भी बहुत बड़ा करेक्शन आ चुका है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा हायर साइड पे नज़र आता है, लेकिन फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और वो भी रिसेंटली काफ़ी हद तक ग्रो करते हुए नज़र आए हैं। कंपनी आपको यहाँ पर डिविडेंड देते हुए नज़र आ रही है, करीबन पच्चीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड आपको कंपनी देते हुए नज़र आ रही है। तीस जून जो है वो इसकी एक्स डेट निकल के आती है, तो डेफिनेटली अभी आपके पास काफ़ी टाइम है। अगर आपको पच्चीस रुपये का डिविडेंड लेना है तो आप इसमें रिसर्च कर सकते हो अपनी, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करने के बाद पोजीशन बना सकते हो। तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।